यह खबर सोशल मीडिया की है जो आम जनमानस अपने विचार को सोशल मीडिया पर प्रस्तुत करती है। धन्यवाद।
हे भगवान, लोकतंत्र पुनः खतरे में है। अभिव्यक्ति की स्वतंत्रता हुई तार तार। भारत अब नहीं रहा धर्मनिरपेक्ष और सहिष्णु। परंतु हुआ क्या? कुछ खास नहीं, बस BBC के दफ्तरों पर छापा डालने का हमारे एजेंसियों ने दुस्साहस किया। इस वीडियो में हम जानेंगे कि कैसे BBC और उसके प्रपंचों को एक साहसी दाव से भारत ने चारों खाने चित किया। साथ ही कैसे पुनः BBC के भारतीय दास अब इस बात पर पुनः हाय तौबा मचा रहे हैं। चलिए इससे पहले हम आगे बढ़े, आपसे अनुरोध है यदि आपको हमारे कंटेंट पसंद आए तो हमें गूगल पे या फोन पे के माध्यम से हमें सहायता राशि नीचे दिए नंबरों पर भेज सकते हैं। चलिए शुरू करते हैं। BBC के सितारे इन दिनों ठीक नहीं है। भारत तो भारत, अपने गृह क्षेत्र ब्रिटेन में भी इसे भीषण आलोचना का सामना करना पड़ रहा है। एक समय अपने दृष्टिकोण से संपूर्ण संसार को प्रभावित करने वाले BBC की अब अपने घर में ही कोई पूछ नहीं है। अब कोढ़ में खांच की भांति BBC के भारतीय दफ्तरों पर आयकर विभाग ने अप्रत्यक्ष छापा डाला है। हाल ही में BBC वर्ल्ड के दिल्ली और मुंबई में स्थित दफ्तरों में आयकर विभाग के ताबड़तोड़ छापे पड़े हैं। अभी तक कुछ स्पष्ट नहीं हुआ है, परंतु सूत्रों की माने तो ये कार्रवाई BBC की अवैध फंडिंग को लेकर की जा रही है। पिछले कई वर्षों से BBC भारत विरोधी प्रोपेगेंडा को बढ़ावा देता आ रहा है। प्राप्त जानकारी के अनुसार यह कार्रवाई अभी भी जारी है और इस समय वामपंथियों की रुदाली के अतिरिक्त कुछ भी विशेष नहीं सामने आ रहा है। उक्त सर्वे अर्जित किए गए लाभ को विदेश भेजने और ट्रांसफर प्राइसिंग रूल्स के उल्लंघन के कारण आयकर विभाग ने यह एक्शन लिया है। इसके पहले अधिकारियों ने इससे संबंधित BBC को कई बार नोटिस भेजा था, लेकिन वहां से कोई जवाब नहीं आया। आयकर विभाग का मानना है कि हस्तांतरण मूल्य निर्धारण नियमों, ट्रांसफर प्राइसिंग रूल्स को जानबूझकर नजरअंदाज करने और विशाल लाभ को विदेश भेजने के मामले में सर्वे किया। अधिकारियों का यह भी कहना है कि यह छापेमारी या तलाशी नहीं है। आयकर नियमों के तहत इस तरह के सर्वे नियमित रूप से किए जाते हैं। इन नियमों की अनदेखी के कारण आयकर विभाग ने BBC को कई नोटिस भेजे थे, लेकिन BBC ने जानबूझकर उनका जवाब नहीं दिया। BBC कार्यालय में सर्वे का मुख्य कारण टैक्स का फायदा सहित अनधिकृत लाभों में हेरफेर है।
बता दें कि आयकर विभाग ने मंगलवार 14 फरवरी 2023 को BBC के दफ्तर पर यह सर्वे शुरू किया था। कहा जाता है कि उस दौरान अधिकारियों ने कर्मचारियों के मोबाइल और लैपटॉप रखवा लिया था। इसके साथ ही वहां के कर्मचारियों को सहयोग करने के लिए कहा था। अब BBC भी विरोधाभासी रुख अपना रहा है। एक और बुधवार को BBC ने अपने कर्मचारियों को ईमेल कर कहा कि दफ्तर में जारी आयकर सर्वे में सभी कर्मचारी सहयोग करें और उनके सवालों का विस्तृत जवाब दें। वहीं दूसरी ओर BBC ने कर्मचारियों को वेतन से संबंधित जानकारी नहीं देने के लिए कहा है। BBC कितना वामपंथी एवं भारत विरोधी है, इसके लिए कोई विशेष शोध करने की आवश्यकता नहीं। परंतु इस बार अपनी सीमाएं लांघते हुए BBC ने एक के बाद एक कई ऐसे कारनामे किए जिसके पीछे भारत की जनता आक्रोशित हुई है। BBC ने गुजरात के दंगों को पुनः केंद्र में लाने का प्रयास करते हुए एक विवादित डॉक्यूमेंट्री भी निकाली, जो तत्कालीन मुख्यमंत्री और अब पीएम नरेंद्र मोदी के कार्यकाल पर प्रश्न चिन्ह लगाती है। अब ऐसे में लिबरल गिरोह का करुण क्रंदन होना स्वाभाविक था। इनके विलाप की सूची तो अनंत है, जिसमें मोहम्मद जुबैर से लेकर कांग्रेस पार्टी तक सब शामिल है, परंतु सबका एक ही प्रश्न है, हमारे अन्नदाता को हाथ कैसे लगाया? इस सर्वे को लेकर सरकार के विरुद्ध माहौल बनाने की कोशिश की जा रही है। सरकार विरोधी तत्वों का कहना है कि BBC ने हाल में एक डॉक्यूमेंट्री रिलीज की थी, जिसमें गुजरात दंगों के दौरान प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी की भूमिका को लेकर सवाल उठाया गया था, जिस कारण ही उसके खिलाफ यह कार्रवाई हुई। वो अलग बात है कि इंदिरा गांधी द्वारा इसी प्रकार की कार्रवाई के प्रश्न पर इन्हें सांप सूंघ जाते हैं। इसीलिए जो लोग इस बात को समझ रहे हैं, वे इससे सहमत नहीं हैं। इसी बीच अमेरिका ने भी इस सर्वे को लेकर बयान जारी किया है। अमेरिका का कहना है कि वह आयकर विभाग के इस सर्वे से वाकिफ है, लेकिन फिलहाल निर्णय देने की स्थिति में नहीं है। वहीं ब्रिटेन की तरफ कोई आधिकारिक बयान नहीं आया है, जबकि Pakistan किसी को भी इस विषय पर आकर्षित करने में अपने फंड रेजिंग की भांति असफल रहा है। पर ये BBC के अवैध फंडिंग पर इतने प्रश्न क्यों? कहने को BBC ब्रिटिश सरकार द्वारा पल्लवित पोषित समाचार प्रसारण कॉरपोरेशन है, परंतु कोविड के पश्चात शनै शनै इसका चीन प्रेम भी सामने आ रहा है।
सच्ची खबरों से BBC का उतना ही वास्ता है जितना रवीश कुमार का नैतिकता से। परंतु BBC पर अब आरोप लग रहे हैं कि वह चीनी संस्थानों से भी अवैध तरीके से फंड्स जुटाने का प्रयास कर रहा है। वहीं BJP से राज्यसभा सांसद और सीनियर एडवोकेट महेश जेठमलानी ने तो आरोप यह तक आरोप लगाए हैं कि BBC ने चीनी कंपनी से पैसा लेकर भारत विरोधी डॉक्यूमेंट्री बनाई। उनके BBC को चीनी कंपनी हुवेई ने modi की छवि खराब करने के लिए पैसा दिया है। अब BBC चीनी एजेंडे को ही आगे बढ़ा रहा है। परंतु ये तो मात्र प्रारंभ है। BBC पर तो स्वयं ब्रिटिश सरकार को भी भरोसा नहीं रहा। पीएम modi की डॉक्यूमेंट्री पर विवाद तो ताज़ा उदाहरण है। 2021 में कुछ ऐसे खुलासे हुए कि स्वयं ब्रिटिश प्रशासन BBC से धीरे-धीरे दूरी बनाने लगा। 2021 में BBC की ओर से पत्रकार मार्टिन बशीर ने वर्ष 1995 में राजकुमारी डायना का इंटरव्यू लिया था। 26 सालों बाद यह खुलासा हुआ है कि बशीर ने इस इंटरव्यू के लिए डायना के भाई पर नकली दस्तावेजों के आधार पर अनैतिक दबाव बनाया था। इस विवादित इंटरव्यू की जांच के नतीजे सामने आने के बाद यह खुलासा हुआ है, जिसके बाद कुछ दिनों पहले ही BBC से इस्तीफा देने वाले मार्टिन बशीर ने अपने उस इंटरव्यू के लिए माफी मांगी है। माना जाता है कि इस इंटरव्यू के बाद राजकुमारी डायना की मानसिक स्थिति पर काफी बुरा प्रभाव पड़ा था। इन खुलासों के बाद राजकुमार चार्ल्स विलियम, अब राजा चार्ल्स थ्री, ने BBC की कड़ी निंदा की। विलियम के अनुसार उस इंटरव्यू के कारण राजकुमारी डायना सदमे में चली गई थी। अपने आखिरी दिनों में अकेलेपन, डर और घबराहट ने उन्हें अपनी गिरफ्त में कर लिया था। वेल्स के राजकुमार के साथ उनके रिश्तों पर भी इस इंटरव्यू का काफी बुरा प्रभाव पड़ा था। विलियम का यह बयान दिखाता है कि स्वयं रॉयल फैमिली भी BBC के इस कांड के सामने आने के बाद इस मीडिया संगठन से खासा नाराज चलने लगी। इस खुलासे के पश्चात तत्कालीन बोरिस जॉनसन सरकार ने BBC को कड़ा सबक सिखाने के मूड में आ गई थी। ब्रिटेन की तत्कालीन गृह मंत्री प्रीति पटेल ने अपने बयानों से यह संकेत दिया भी दिए थे कि कार्रवाई के तहत BBC के वित्तपोषण में कमी करने का निर्णय लिया जा सकता है। प्रीति पटेल ने तब यह भी कहा था, कि इन खुलासों के बाद BBC को कड़े सबक सीखने ही होंगे। संगठन में बदलाव, इसके ढांचे में, प्रशासन और जवाबदेही के नियमों में परिवर्तन करना होगा। परंतु BBC के कारनामों की सूची यही समाप्त नहीं होती। इसके अतिरिक्त हाल ही में जब BBC ने दुर्दांत ईसिस आतंकी शमीमा बेगम के प्रति एक संवेदना से परिपूर्ण डॉक्यूमेंट्री भी बनाई है, जिसका विरोध लगभग समस्त ब्रिटेन ने किया और स्वयं ब्रिटिश सरकार भी इस डॉक्यूमेंट्री के प्रदर्शन से प्रसन्न नहीं है। ऐसे में ये कहना गलत नहीं होगा कि BBC अब अलग थलग पड़ रहा है और भारतीय एजेंसियों के कार्रवाई से उसे बचाने हेतु वामपंथियों और कट्टरपंथियों का रुदन भी अब किसी काम का नहीं होगा। आपसे अनुरोध है, देशहित में इस वीडियो को अधिक से अधिक शेयर करें, हमें और आगे बढ़ने में हमारी आर्थिक मदद करें। आप हमें गूगल पे या पेटीएम के माध्यम से हमारी मदद कर सकते हैं। हमारा नंबर है नौ नौ एक एक नौ पाँच पाँच सात एक नौ। बहुत बहुत धन्यवाद।